जिनका नाम N से शुरू होता है आए बात करते हैं इन खास लोग वावों की जो दुनिया में बहुत ज़्यादा नाम कमाते हैं और बहुत ज़्यादा फेमस होते हैं अपने जीवन काल में और बहुत ही समाज के में और जीवन के सरवोचे लक्ष को प्राप्त करते हैं ये एक इनकी लाइफ का हाई लइंट है और हम बात करेंगे इनके बच्पन जवानी और बुढ़ापे की और इनके बारे में जैसा मैंने अपर लिखी हैं इनके लिए कि शांदार वक्ता होते हैं लाखों लोग मानते हैं इनको सादू जैसा जीवन होता है कम जरूरते होती हैं और एक अनुकरणिया जीवन होता है इनका सभी के लिए जीवन में अपने सर्वोक्ष लक्ष को प्राप्त करते हैं हम इसके बारे में detail में बात करेंगे तो हम इन सब के बारे में भी detail में बात करेंगे इसी वीडियो में वाट फिलाल हम शुरू करते हैं इनका जो एक जो हमारा style है शुरू करने का उसको कि वही कौन-कौन से famous लोग वाग हैं जो इस नाम से आते हैं अगर हम सबसे पहले कुछ लोग वाओ के नाम लें जो की बहुत ही ज्यादा famous हुएं अपनी life में इसे नेल्सन जैसे की नरेंदर मोदी जी जो हमारे प्राइम मिनिस्टर भी है इस समय नरेंदर मोदी जी और नेलसन मंडेला जो की जीवन में उन्हों अपने जो है जो भी सरवोच्च हो सकता था उसको उन्होंने फ्राप्त किया बॉलीवोड पर अगर हम ध्यान दें तो यहाँ पर नाना पाटेकर नश्र उद्दीन साह नवीन निश्चल नवाज उद्दीन सिद्दिकी नील नितिन मुकेश नितीश भारतवाज जो की क्रश्नगा रोल करते थे क्रश्नगा रोल किया जिन्होंने वो भी इसी उसमें आते हैं और अगर हम फीमेल्स की बात करें तो इसमें नादिरा नगमा नलिनी जैवंत और नंदा नंदिता दास नर्गिस पुरानी वाली नर्गिस जो कि नर्गिस तत्वनी आगे जा करके नर्गिस फाकरी और नतालिया कौर नवनीत कौर और भी बहुत सारे इसमें नीलम भी है ओके नीना गुपता भी है नीना कुलकर्णी भी ह हैं और इसमें काफी सारे नीटु जो की जो की के अक्ट्रेस थि पढ़ाने टाइम कि यह लोग लोग भाग इस नीजंडरी एक्ट्रेस नूतन भी जो है वो n नम वाले केटेगरी में ही आते हैं अगर हम इंटरनेशनल लेवल पर निगाह डालें तो मैंने आपको बताया कि धरंदर मोदी जी जो कि हमारे प्राइम मिनिस्टर भी हैं और निकोलो मैक्यावेली जो कि एक बहुत बड़े रननीतिकार हुए हैं जिनको वेस्ट का चनक के नाम से बोला जाता है और इसी उसमें नेलसन मंडेला भी आते हैं इसी उसमें की जो लोगवागों ने महानतम जो हो सकता था लाइफ में उस तक महुचे और एन नाम के जो लोगवागों होते हैं वो वाकई में जीवन के सर्वोच लक्ष को प्राप्त करते हैं और जिसमें नैंसी पलोसी निकोला निकोला टेसला जो कि एक बहुत बड़े सैंटिस्ट हुए हैं निकोला स्केज और नावमी कामबेल निकी मिनाज नील आरम स्ट्रॉंग जो की नॉम चौमस्की जो की एक राइटर भी हैं ओके एंड मैं आपको और भी बताता हूं इनकी उसमें केटेगरी में जो की बहुत ही लिजनरी हुए हैं एन नारायन मूर्ती जो की इनफोसिस के फांडर हैं वो भी इसी केटेगरी में आते हैं निकिता खुरशेव जो की प्रा और देखिए बहुत ही शांदार तरह के लोग भाग हैं जिन्होंने जो है अपने जीवन के सर्वोच लक्ष को प्राप्त किया और और भी इसमें कई परकार के categories हैं कई परकार के नयवली Chamberlain है जो Prime Minister रहे UK के और भी मैं आपको और भी कॉपर निकस हैं जो scientist थे 14th century के या 15th century के नेपोलियन बुना पार्ट नेपोलियन थर्ड जो की जो इनका नाम भी N से शुरू होता है ओके और भी बहुत सारे लोग भाग हैं इन किस category में एक लंबी चौड़ी लिस्ट है जिन लोग भागोंने नुसरत अलीफ अते खान ओके नजीब रजाक जो की प्राइमेस्टर थे मलेशिया की बहुत सारे लोग भाग नाम हैं इस लिस्ट में जिनोंने जो है जिन्दगी में सर्वोच लक्षे को प्राप्त किया खेर हम वापस अपनी लिस्ट पर आते हैं इनको इस लिस्ट को विराम देते हुए और हम बात करते हैं अब classical way में कि इनकी जो जीवन यात्रा है वो क्यासी चलती है देखो वही सबसे पहली बात तो यह है कि जो लोग आग एन नाम से जिनके नाम होते हैं वो बिल्कुल इंडिबेंडेंट होते हैं लाइफ में और वो जिन्दगी में कहीं पर भी ट्रेवल कर सकते हैं without any foundations यह एक अच्छे चीज़ है कि एन नाम के लोग बहुत ज़्यादा ट चाहिए जो भी कुछ करने के लिए जो भी कुछ करना चाहें और कुछ भी बहुत ज़्यादा ambitious होते हैं और एक तरीके से यह अलग तरह के लोग बाग होते हैं जिनको जो हैं जिनका ambition और जिनका जो जिनका जो ग्यान है दुनिया की समझ है वो बिल्कुल एक तरीके से और बिल्कुल एक alternate way में सोचते हैं outside the box सोचते हैं हर एक problems का चाहे वो निकोलो मैक्यवेली हो चाहे वो राईनितिक्य हो लेकिन वो बिल्कुल एक अलग तरीके से सोचते हैं चाहे जैसे नेलसन मंडेला जी हो चाहे हमारे प्राइम मिनिस्टर जी हो वो भी बिल्कुल एक होती है इन लोगवाओ की freedom लोगवाओ की आजादी को लोगवाओ की जिन्दगी को बड़ा बड़ा महत्व देते हैं जिन्दगी में इन्होंने struggle किया होता है एक जिन्दगी में जहां कहीं पर भी पहुंचते हैं बड़े struggle के बाद पहुंचते हैं और जिन्दगी में freedom और अपने काम करने के तरीकों में बदलाव करते रहते हैं और एक तरीके से free spirit होते हैं और बहुत सारे एक तरीके से जो मैं राजनितिक को अगर राजनितिक जो व्यक्ति हैं अगर उनको में एक तरफ थोड़ा सा side कर दें या उनको हम उनके उनसे थोड़ा सा focus अगर हम नॉर से जॉब में शुरू हो जाएगा ऐसे लेकिन हर एक प्रोजेक्ट को पूरा करने के बाद ही उससे जो है बाहर निकलते हैं लेकिन लेकिन इनकी लाइफ में एक चीज सुरुनिय होते हैं वह के नॉर्मल लाइफ को एक ये इस तरीके से यह है और जो है जिन्दगी में यतने भी मित्र बनाते हैं वो बड़े ही घनिष्ट मित्र बनाते हैं और बड़े ही जो है उनको बिलकुल अपने दिल के करीब रखते हैं जिंदगी में कभी भी slowdown नहीं करते हैं जो भी काम करते हैं एकड़ फास्टर स्पीड में करते हैं and that's what keeps them apart यह एन लोगवाओ के नाम की खासियत है और एन नाम के जो लोगवाओ हैं वो राइटर अच्छी चीजे लिखते हैं बढ़िया जो है स्पीच देते हैं शांदार स्पीच देते हैं ऐसी स्पीच देते हैं कि लोगवाओ जो है captivating हो करके बिल्कुल लोगवाओ मंत्र मुगदो करके बिल्कुल सुनते हैं उसे स्पीच को और आपके जीवन को टच करते हैं ओके negativity के अगर हिसाब से दिखा जाए तो negativity इनकी जो है character में कुछ दिखाई नहीं देती है बाकी अभी हम एक लेवल पे और बात करेंगे और की एक लेवल की और बात करेंगे हम इनके लिए कि जो एन नाम के लोगवाओ हैं हाला कि वो जीवन में काफी कुछ प्राप्त करते हैं हम इनके बच्प अब एन नाम का जो बच्पन है जो एन नाम का जो व्यक्ति है वो अपना बच्पन जो है बहुत ही एक तरीके से मैला एक unsettling माहौल में जीवन शुरू होगा जहां पर बहुत सारी संगर्स होगा जहां पर बहुत सारी चीजें एक जीवन जीने के लिए जो चाहिए वहाँ और वहाँ पर नहीं होंगी उसकी वेश से इनीशल लेवल पर स्ट्रगल होगा चाहे वो नेलसन मंडेला हो चाहे वो हमारे प्रदान मंत्री जी हो सभी ने जो है एक जीवन जो है वो बड़े ही एक संगर्स में तौर पर शुरू किया और भी जितने भी जो एन नाम के विक्त पॉजिटिवली अच्छे राजनीती के ग्याता होते हैं अच्छे रणनीती कार होते हैं और परिश्रमी होते हैं बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं जिंदगी में रणनीती तो जवर्दस्त बनाते हैं राजनीती की समझ बहुत ही शांदार होती है लोगों की सेवा में अधि भी ने कोई influence या किसी ना किसी cause के लिए जरूर लड़ते हैं इनकी जो जवानी का time है वो किसी ना किसी cause के लिए समर्पेत होता है किसी ना किसी कारण के लिए किसी लक्ष के लिए समर्पेत होता है और जैसे जैसे ये बढ़ापे की तरफ बढ़ते चले जाते हैं वैसे वैसे इनका जीवन भी जो है वो सर्वोच लक्ष की तरफ पढ़ता चला जाता है, जीवन में जो भी सर्वोच, जो भी सबसे अच्छा है ये उसको पराप्त करते हैं, चाहिए वो नील आरम स्ट्रोंग हो, चाहिए वो नलसन बंडेला जी हो, चाहिए वो हमारे प्रधान मंतरी जी हो बिल्कुल जीवन के जो है सर्वोच लक्षे को प्राप्त करते हैं ये एक तरीके से और और एक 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 ऐसा बच्पन जो कि संगर स्मेरा एक ऐसी जवानी जो किसी कौज के लिए लड़े और एक ऐसा बढ़ापा जिसमें लोगवागों ने इनको बहुत जादा मान दिया समान दिया और ये बिल्कुल अधिकारी हैं उसके इसमें कोई भी संदे नहीं है कि ये बिल्कुल जो है लोगवागों की अच्छी खासी वाला लोगवागों पर अच्छा खासा कमांड करते हैं और एक अनुकरण नहीं जीवन है सादू जैसा जीवन बिताते हैं एक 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 ऐसे बच्छपन से होते हुए जिसमें अभाव था चीज़ों का जहां पर ये ग्रीडी हो सकते थे लेकिन और भी बहुत सारी चीज़ी खामियां आ सकते थी लेकिन इन्हों ये खामियां एक सादू वाला रास्ता चुना जहां पर बिल्कुल सादूऑ जैसा जीवन है जहां पर बहुत कम जरूरतें हैं पैसे HEY जरूरत ना के बढ़ेगा यकीन मानिए आप भी जो है ये महान बनने की राह पर बिलकुल होंगे थैंक यू बेरी मुच फू वाचिंग एंड जाने से पहले यही कहना चाहता हूं चैनल सब्सक्राइब अवश्य कर लीजे थैंक यू वेरी मुच फू वाचिंग गॉड ब्लस यू और राइए थैं टेक केर बाई बाई